Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र राम मनोहर लोहिया avadh University से है उनके लिए बेटा 2022 में जो आपका सेमेस्टर वाइज एग्जाम होने वाला है अभी हाल ही में, तो जनवरी फरवरी में आपका फर्स्ट वीक में हो जाएगा सारे पेपर, ठीक है, स्कीम जैसी भी लॉन्च होती है। तो यहाँ bsc 1st semester वालों के लिए हम लेके आए हैं केमिस्ट्री का पेपर। केमिस्ट्री का पेपर का जो नाम हो रहा है सेमेस्टर बाई फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है उनका ये फंडामेंटल्स ऑफ केमिस्ट्री पेपर है। इसमें से बेटा इन लगभग में वही 15 से 16 क्वेश्चन होंगे। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% लाएंगे, मतलब कि 85% यहीं से मिलेगा, कुछ भी बाहर नहीं आने वाला है। जो जो कोई भी इस नोट्स मतलब जो क्वेश्चन दे रहा हूँ इनके आपको नोट्स चाहिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। टेलीग्राम का चैनल का लिंक है, टेलीग्राम पे जैसे ही टच करेंगे Telegram channel ज्वाइन कर लेना और वहीं पर आपको लिंक दे रखे हैं सारे, आप उस लिंक को ध्यान से देख लेना, ठीक है। उस पर टिक करेंगे <clears throat> आपको वहां से पूरा नोट्स मिल जाएगा। तो आपको देखो क्या करना है, 2022 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ। देखो पहला क्वेश्चन है हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इस पर टिक लगा लेना। हाइड्रोजन बॉन्ड क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड के प्रकार कितने होते हैं और सिद्धांत के बारे में। ये क्वेश्चन मैंने करा रखा है वीडियो बनाकर भी, आप वहां देख सकते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत सिंपल तरीके से कराया है, पूरा क्वेश्चन को समझाया मैंने। दूसरे क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे balance bond theory, most important है बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, जिसे बीबीटी कहते हैं, और इनकी सीमाएं भी पूछ लेता है, तो साथ में सीमाओं को भी याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, जिसे कहते हैं हम आणविक कक्षीय सिद्धांत हिंदी में बोलते हैं और एमओटी जिसे बोलते हैं। इसके अंदर हमें बॉन्ड ऑर्डर ज्ञात करने के लिए पूछता है। इसमें दो बॉन्ड ऑर्डर के लिए अच्छे तरीके से याद कर लेना, एक ऑक्सीजन के बारे में, एक कार्बन डाई, कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड जिसे हम CO2 कहते हैं, CO2 और CO और O2 के बारे में। इसका बॉन्ड ऑर्डर किस प्रकार से निकाला जाता है डायग्राम के थ्रू बना के देख लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। <clears throat> उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और उसके बाद में इस क्वेश्चन को याद कर, इस क्वेश्चन को याद करने की जरूरत नहीं है आपको, ना ही आपको देखो सिग्मा और पाई बॉन्ड का निर्माण कैसे होता है, इस क्वेश्चन को याद कर लेना, इनमें अंतर क्या होता है। यहाँ वंडरवाल समीकरण मैंने जो बल होता है उसको मैंने कटवा दिया, जो क्वेश्चन आपके यूनिवर्सिटी में नहीं आएंगे उसको मैं छुड़वा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा। सिर्फ ये जो केवल राम मनोहर लोहिया avadh University वाले छात्र ही देखें इस वीडियो को, बाकी किसी और के लिए सारे यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग बना रहा हूँ वीडियो, ध्यान से देखेंगे। उसके बाद में आता है B S E P R theory, ठीक है। इस थ्योरी को हम संयोजक कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत भी कहते हैं। आप इस अच्छी तरीके से इस क्वेश्चन को याद कर लेना, रट लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है।
उसके बाद में आपसे पूछता है आवर्त सारणी के नियम, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आवर्त सारणी के नियम को याद कर लेना, ठीक है। और परमाणु त्रिज्या की परिभाषा, परमाणु त्रिज्या, आयनिक त्रिज्या को छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन परमाणु त्रिज्या की परिभाषा और आवर्त सारणी के नियम मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। उसके बाद में मैं आपसे कहूंगा कि इलेक्ट्रॉन बंधुता की परिभाषा, इलेक्ट्रॉन बंधुता की परिभाषा प्रभावित करने वाले कारक को याद कर लेना, ठीक है। बाकी इसके रसायन अपघटन को याद मत करना। और साथ ही साथ विद्युत ऋण ऋणात्मकता किसे कहते हैं, जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिव बोलते हैं, इसको अच्छी तरीके से रट लेना है। ये शॉर्ट में आपसे पूछेगा, ये क्वेश्चन शॉर्ट में पूछेगा इसको। हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, जिसे हम संकरण कहते हैं, और संकरण आपको तीन प्रकार के संकरण देखने को मिलते हैं फर्स्ट सेमेस्टर में। वो बनेगा एसपी संकरण, sp2 संकरण, sp3 संकरण। इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना। प्रेरित, प्रेरक इफेक्ट क्या होता है, इसको पढ़ लेना है, ये शॉर्ट में आपको देखने को मिलेगा, इसको अच्छे तरीके से रट लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्बन, इसको छोड़ देना, और बेंजीन बनाने की क्रिया को देख लेना, बेंजीन बनाने की विधि को, ठीक है, बेंजीन बनाने की विधि ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद करेंगे। उसके बाद में हम देखेंगे प्रकाशीय समव्ययता क्या होती है, इसकी आरएस प्रणाली के बारे में याद कर लेना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। तेविमीय समव्ययता के बारे में याद कर लेना, जो ज्योतिमीय जो समव्ययता है इसको छोड़ देना, लेकिन ये दो को अच्छे तरीके से याद कर लेना, रट लेना इस क्वेश्चन को। लैक्टिक अम्ल बनाने की विधि को याद कर लेना, टार्टरिक अम्ल बनाने की विधि को याद कर लेना, ठीक है। और एसिमेरिक मिश्रण क्या होता है और एसीकरण क्या होता है, इन दोनों को छोड़ देना। नीचे फजान के नियम को याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। निरपेक्ष विन्यास क्या होता है, इसको आप रट लेंगे, निरपेक्ष विन्यास के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में कंप्यूटर के भाग को जरूर पढ़ लेना, कंप्यूटर क्या होता है, उसकी भाषाएं कौन कौन सी होती हैं, लैंग्वेज कंप्यूटर के, उनके भाग कितने होते हैं कंप्यूटर के, और उसके निवेश युक्ति इनपुट जो डिवाइस होती है वो क्या होती है, वो पढ़ लेंगे। बाकी प्रोग्राम्स और उनके संचालन के बारे में छोड़ देना है। जालक ऊर्जा क्या होती है, लैक्टिक एनर्जी से बोलते हैं, इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना। ऑफबाउ के सिद्धांत को याद करेंगे, साथ ही साथ एसपीडी ऑर्बिटल का आकार कैसा होता है इसको आप याद करेंगे। ये सब शॉर्ट में देखने को मिलेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। आयनिक विभव क्या है, आयनिक ऊर्जा भी बोलते हैं, आयनिक विभव की परिभाषा को याद कर लेना। एस ब्लॉक के एलिमेंट की जैविक कार्यों के बारे में याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और उसके बाद में बंध ऊर्जा क्या होता है, बॉन्ड एनर्जी मोस्ट इंपोर्टेंट है इस क्वेश्चन को। मेसोमेरिक इफेक्ट को याद कर लेना और इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट को याद कर लेना, ठीक है। ये शॉर्ट में देखने को मिलेंगे। प्रेग इफेक्ट ऊपर बता चुका हूं, छोड़ दीजिए इसको। हाइपर कंजुगेशन क्या होता है, जिसे अतिसंयुग्मन बोलते हैं, इसको याद कर लेना, शॉर्ट में देखने को मिलेगा, मतलब दो चार लाइनों के क्वेश्चन होते हैं, ज्यादा बड़े नहीं होते। आवेश स्थानांतरण संकुचन किसे कहते हैं, चार्ज ट्रांसफर कॉम्प्लेक्स, इसको पढ़ लेना, इसको पढ़ लेना बेटा, इसको पढ़ लेना, ठीक है, इसको।
उसके बाद में देखो कार्बोकेटाइन की संरचना मोस्ट इंपोर्टेंट है, और इसको छोड़ देना। इलेक्ट्रो स्नाही और नाभिक स्नाही अभिकर्मक दोनों को पढ़ लेना, इनकी परिभाषा, नाभिक स्नाही और इलेक्ट्रॉन स्नाही अभिकर्मक क्या होता है। और लास्ट में बस आपको ये पढ़ना है एपीमर क्या होता है, एपीमर को पढ़ लेना। और लास्ट में आप कहेंगे जो साइक्लोहेक्सेन है, साइक्लोहेक्सेन की कुर्सी <clears throat> जिसे हम बोट कहते हैं, कुर्सी जो को चेयर कहते हैं, और नौका, नौका, नौका को बोट कहते हैं, उनके समरूपण के बारे में उसका चित्र किस प्रकार से बनाएंगे, उसका फिग बना के पूरा आप पूरा सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन थे 2022 में आने वाले। आप इन क्वेश्चनों को याद करके, इन क्वेश्चनों को याद करके 85% लाएंगे यहाँ से, कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। मैं आपसे वादा करता हूं कि एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। बाकी बॉटनी जूलॉजी के सारे पेपर बना देंगे हम लोग। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। Thank you for watching this video, bye bye.